नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC exam preparation में। इस वीडियो में हम आज SSC MTS में पूछे गए मैथ्स के कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये हमारे एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं हो सकते, हो सकता है कहीं पे डाटा का फॉल्ट हो, because हमें किसी स्टूडेंट्स के द्वारा जो भेजा हुआ क्वेश्चन होता है हम उसे ही सॉल्व करते हैं, तो कहीं कहीं पे डाटा की चेंजिंग हो जाती है। एग्जाम तो ऑनलाइन हो रहा है तो एग्जैक्ट क्वेश्चन याद रख पाना मुश्किल होता है, तो आप इन सारी बातों को इग्नोर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आपका एक नंबर सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। ये आपके लगभग हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। इसके पहले भी अगर हम बात करें तो एक दिन आपको पूछा गया था, एग्जैक्ट डेट तो हमें नहीं याद है, बट डीपी के पहले जो आपके एग्जाम हुए थे उसमें आपके ये क्वेश्चन पूछे गए थे। इस तरीके के बिल्कुल सेम आपके यही क्वेश्चन थे, बस आपके डाटा के फ़र्क थे। करा किसी संख्या को 18 से भाग देने पर 16 शेष बचता है, तो उसी संख्या को 6 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा। ये आपका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत रिपीट कर रहा है। इस कारण मैं आपको बोलती हूँ कि आप मेरे हमारे सारे वीडियोस को देखें, जिससे आपको ये पता चले कि क्वेश्चंस एग्जैक्ट आ कहाँ से रहे हैं और कैसे आ रहे हैं, because question आपके बहुत मैच करते हैं। कल के क्वेश्चन आज पूछे जाएंगे, इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं, बस डाटा का फ़र्क होता है। तो आप हमारे सारे वीडियोस जो हमने SSC MTS से रिलेटेड डाले, आप वो सारे देख लो, जिससे आपका एग्जाम अगर आने वाले टाइम में है तो आपके कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आपको इसमें करना क्या है, कह रहा है कोई संख्या को 18 से भाग देते हैं तो 16 शेष बचता है, तो 6 से भाग देने पर क्या शेष बचेगा। बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। आप सबसे पहले क्या करो कि आप चेक करो कि 6 से 18 डिविजिबल है या नहीं। तो 6 से आपका 18 डिविजिबल है, तो अगर आप किसी भी संख्या को 18 से भाग देते हैं तो 16 शेष बचता है, तो 6 से भाग देंगे तो क्या शेष बचेगा। तो आपको इसके लिए डायरेक्टली क्या करने हैं, सीधे 6 को आप 16 से भाग दे दो, जो रिमाइंडर बच जाएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो 6 दूना 12 हमने किया तो हमारे पास रिमाइंडर बच गए क्या, 4। तो यानी कि अगर किसी संख्या को 18 से भाग देने पर 16 शेष बचेगा तो 6 से भाग देंगे तो क्या शेष बचेगा हमारा, तो 4। यही आपका हो जाएगा आंसर, यही आपका हो गया आंसर। बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है और थोड़े से गलतियों के कारण स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस देख के रखे होंगे तो आपको आज कंफ्यूजन नहीं होगा। मैं आपको फिर से बोल रखी हूँ कि डाटा को आप इग्नोर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, करें एक नाव की धारा के अनुकूल तथा प्रतिकूल चाल क्रमशः 16 किलोमीटर पर आवर तथा 12 किलोमीटर पर आवर है, तो आपसे पूछ रहा धारा की चाल क्या होगी। बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, आपको इसमें करने क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर इस तरीके से आपका नाव इस ओर जा रहा है और एक आपकी धारा है, धारा भी आपकी इस ओर जा रही है, धारा आपकी इसी ओर से चल रही है, तो नाव की धारा के साथ अगर चलता है, हमने माना कि नाव की चाल x है एंड धारा की y, तो अगर नाव धारा के साथ चलेगा तो इसकी चाल क्या हो जाएगी, तो x plus Y. तो कह रहा है धारा के साथ चलता है तो उसकी चाल है 16 किलोमीटर पर आवर, और अगर धारा के विपरीत चलेगी, मतलब अगर नाव आपके इसके जस्ट अपोजिट साइड से आएगी इस तरीके से, तो ये हमारी चाल है x और धारा तो आपकी इसी तरफ से चलेगी, तो यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, धारा इसको कट करेगी, यानी कि x minus Y.
X minus y equal to हो गया कितना हमारा 12 किलोमीटर पर आवर। तो हमसे पूछ रहा धारा की चाल, धारा की चाल यानी कि y के बारे में। तो आपको y का वैल्यू कैसे निकलेगा, अगर हम दोनों इक्वेशन को ऐड कर दे तो हमारा y तो कट होगा। तो हमारे पास दिमाग आ रहा है कि हम सेकेंड इक्वेशन को माइनस कर देंगे, तो minus plus minus, minus x से प्लस एक्स कैंसिल हो गया। अब हमारे पास बचा 2y equal to 4, तो आपका y equal to आ गया 2 किलोमीटर पर आवर, यानी कि धारा की चाल हो गई 2 किलोमीटर पर आवर। आपके 9 तथा धारा से बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपके 9 तथा धारा के जो भी कन्फ्यूजन आप सारे को क्लियर कर लो। अगर आपके 9 तथा धारा या फिर किसी भी चैप्टर के कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हो। और मैं आपको फिर से बोल रखी हूँ कि डाटा को इग्नोर करो, आप ऐसा नहीं कि कमेंट करो। बहुत सारे लोग का कमेंट होता है कि आपके ये क्वेश्चन नहीं आए थे, तो क्वेश्चन नहीं आए थे तो ठीक है नहीं आए थे, बट आपके ये पढ़ने वाले ही तो वीडियोज़ होते हैं, तो आपके क्वेश्चन नहीं भी आएंगे तो आपको कोई फ़र्क नहीं होने वाला। आप वो मेथड सीख लो, आपके लिए वो फ़ायदेमंद ही होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड क्वेश्चन है। कह रहा यदि एक वस्तु को 40 रुपये में बेचते हैं तो 20% की हानि होती है। अगर 20% की हम लाभ पाना चाहें तो वस्तु को कितने रुपए में बेचेंगे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। आपको इस तरीके के हमने बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बताया और इस तरीके के क्वेश्चन आपके लगातार रिपीट करते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन में आपको करने क्या होते हैं, आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना है कि आप मान लो कि हमने वस्तु खरीदा कितने में, तो हमने माना कि हमने वस्तु खरीदा 100 यूनिट पे, तो अगर 20% लॉस में उसे बेचेंगे यानी कि कितने में हमने बेच दिया तो 80 यूनिट में, और अगर 20% प्रॉफिट में बेचेंगे तब कितने में बेचा तो 120 यूनिट में। बट आपका क्वेश्चन कर रहा है कि 20% लॉस पे हम 40 रुपीज़ में बेच रहे हैं और हमारा आ रहा है 80 यूनिट, यानी कि 80 यूनिट आपके बराबर हो जाएगा किसके, तो 40 रुपीज़ के। तो आपसे पूछ रहा है 20% प्रॉफिट कमाने के लिए यानी 120 यूनिट के बारे में, तो अगर 80 यूनिट 40 रुपीज़ के बारे में होगा बराबर होगा तो 180 यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, तो 40 मल्टीप्लाई बाई 120 डिवाइडेड बाई 80, ये हमारा हो गया 2 टाइम्स, ये आपका हो गया 60, यानी कि 20% अगर हम प्रॉफिट कमाना चाहते तो हम कितने में बेचेंगे तो 60 रुपीज़ में। इस तरीके से आपके इसके क्वेश्चन बनते हैं। इसके एक और क्वेश्चन आपके किस तरीके से बनेंगे कि किसी वस्तु को 20% लॉस के जगह पर 20% प्रॉफिट में बेचेंगे तो हमें इतने रुपए ज़्यादा में बेचना पड़ेगा, तो आपके क्रय मूल्य क्या होगा, इस तरीके के क्वेश्चन होगा। तो उसमें भी आपको क्रय मूल्य को 100 मान के इतने स्टेप उसमें भी करने हैं। इसके बाद आपको जो प्राइस दिया हुआ रहे और यहाँ पे आपको 40 यूनिट का डिफरेंस आ रहा है, हो सकता है कि आपके प्राइस में कुछ ज़्यादा का डिफरेंस हो, तो आप इस तरीके से इसे सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक आपका टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन है। ये आपका थोड़ा सा पैटर्न चेंज कर दिया टाइम एंड वर्क में, बट क्वेश्चन सिंपल ही है, थोड़ा सा आपको इसमें लॉजिक लगाने के लिए बोल रहा है। कह रहा है ए और बी मिलकर किसी काम को 36 दिनों में कर सकते हैं। अगर ए की जो कार्य क्षमता है बी की दोगुनी है तो बी अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा। इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का हमारा तरीका क्या होगा कि आप सबसे फर्स्ट जो आपका एक लाइन दिया है इसे छोड़ दो। कह रहा है ए की कार्य क्षमता बी की दुगनी है, तो आपके दो पर्सन्स की बात कर रहा है ए एंड बी की। ए की इफिशियंसी बोल रखा है बी की दोगुनी है, तो ए की इफिशियंसी अगर बी की दुगनी होगी तो हमने माना कि बी की इफिशियंसी 1 यूनिट है, तो बी की ए की कितनी हो जाएगी, तो 2 यूनिट। ये हमारी आ गई इफिशियंसी। और टाइम के बारे में आपको पता होगा कि टाइम जो हमारा होता है इफिशियंसी के जस्ट अपोजिट होता है, या फिर हम कह सकते हैं इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो अगर ए की इफिशियंसी 2 है और बी की 1 है तो टाइम कितना लगा होगा, तो ए को काम करने में वन डे या फिर आप वन टाइम बोल लो, ए को काम करने में 1 टाइम लगा होगा और बी को काम करने में 2 टाइम्स लगा होगा, because ये दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो अब आपसे पूछ रहा है बी अकेला काम को कितने दिनों में करेगा, तो आपको पता है कि अगर आपके टाइम दे रखे, जैसे कि आपको दे रखता है कि ए 4 दिन में करता है बी 8 दिन में, तो आप क्या करते हो, इन दोनों का एलसीएम लेते हो 8 से हम मान लेते हैं कि टोटल वर्क है। तो यहाँ भी हमें इन दोनों के एलसीएम को टोटल वर्क ही माने होंगे। इफिशियंसी तो हमें पता है, तो हम सबसे पहले बस एलसीएम ही निकाल लेंगे। तो एलसीएम हमारा कितना हो गया, एलसीएम के बाद आपका इफिशियंसी निकलता है, तो ये हमारा कितना हो गया, तो हमने माना कि हमें टोटल वर्क करने थे 2 यूनिट, 2 यूनिट वर्क करने थे और ए जो है आपका 1 टाइम्स में 2 यूनिट करता है और बी 1 टाइम्स में 1 यूनिट करता है, और टोटल वर्क करने थे 2 यूनिट, तो ए और बी दोनों मिलकर, ए और बी दोनों की अगर इफिशियंसी की बात करें तो इफिशियंसी हमारा कितना हो गया, तो 3, यानी कि कितने टाइम में ख़त्म होगा वर्क, तो 2 यूनिट वर्क करने थे और 1 टाइम में 3 यूनिट करता है तो 2/3 यूनिट हो जाएगा, 2/3 टाइम्स हम बोल सकते हैं, 2/3 टाइम्स हो जाएगा, बराबर है आपके किसके, 2/3 टाइम्स जो हो गए आपके 36 डेज के बराबर हो जाएंगे, because जितना देर में ये दोनों वर्क करता है वही तो हमारा निकला है 2/3, तो 2/3 टाइम्स इक्वल टू 36 डेज। तो आपसे पूछ रहा है बी काम को कितने दिनों में करेगा, तो बी यहाँ पे आ रहा है 2 टाइम्स में करेगा, तो 2/3 टाइम्स अगर 36 डेज के बराबर होगा तो 2 टाइम्स कितने के बराबर होगा, तो 36 इंटू 3 डिवाइडेड बाई 2, तो ये हमारा कितना आ गया, तो 36 इंटू 3 डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो ये हमारा टोटली आ जाएगा, 18 से डिवाइड हो गया, तो यहाँ पे हमारा टोटल आ क्या रहा है मैं आपको फिर से बता दूं। कह रहा है कि 2/3 टाइम्स हमारे किसके बराबर हो गए, तो 36 डेज के, तो हमसे पूछ रहा है 2 टाइम्स के बारे में, तो 2 टाइम्स हमारे कितना हो जाएगा, तो 36 डिवाइडेड बाई 2/3, तो हम इसे कह सकते हैं 36 आपका 2/3 डिवाइड एंड मल्टीप्लाई बाई आपका 2 भी तो यहाँ पे होगा because 2 times है, तो 36 multiply by 2 multiply by 3 divided by 2, 2 2 से 2 कैंसिल, तो हमारा कितना आ गया, तो 108 दिन, यानी कि बी उस काम को 108 दिन में करेगा। अगर ए की बात करें तो 1 टाइम्स इक्वल टू हमारा हो जाएगा कितना, तो ए आपका आ जाएगा 54 डेज। इसकी आपकी एक फॉर्मूले होती क्या है कि अगर आपसे टोटल वर्क इस तरीके के क्वेश्चन में पूछे तो टोटल वर्क बराबर होता है हमारा ए प्लस बी का efficiency multiply by total number of days जो आपको दे रखा है, तो उससे आपका टोटल वर्क निकलेगा। उसके बाद आप जो टोटल वर्क निकला उससे उसके इफिशियंसी को डिवाइड कर दो, वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो उससे भी आपका आंसर कितना आएगा, तो 108 डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन एक देख लेते हैं। एक क्वेश्चन है हमारा, किस संख्या के 20% से 800 घटाने पर 300 बचेगा। इस क्वेश्चन को मैं बता दूं कि एग्जैक्ट डाटा नहीं मिल पाया, फिर भी मैं आपको ये बता दे रही हूँ। कह रहा है कि कौन सी ऐसी संख्या है जिसके 20% से अगर हम 800 घटाए तो हमारा 300 बचेगा। तो हम मान लेते हैं कि संख्या हमारा x है, तो अगर 20x by 100 से हम 800 घटाएंगे तो हमारा कितना बचना चाहिए, तो 300। अब आपका ये इक्वेशन तैयार हो गया, अब आप इसे सॉल्व कर लो, 5 से कैंसिल हो गया तो x by 5 equal to 1100। तो x equal to हमारा क्या आ गया, तो 5500। बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर आपका आ गया ए। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये आप हमें लाइक कमेंट एंड शेयर करके ज़रूर बताएं। Then bye and thanks for watching this video.